सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल BNC Universe को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप तक पहुंचे हमारे वीडियो सबसे पहले हाई दोस्तों मेरा नाम है विश्वास और आप देखर BNC Universe चैनल आउन योट्यूप आज हम बात करने वाले हैं प्लेस्मेंट एजेंसी के उपर और साथ साथ बात करेंगे कि गवर्मेंट किस तरह से प्लेस्मेंट एजेंसी की तोर से काम कर रही है कई सारे स्टेट्स में त तन आप सबको पता होगा की एमींड जो में जाती है शंक जान गया और बहुत है कि जो लोग भी रेजिस्टर हैं कर ç ImT जी हां दोस्तों यह हमारी जो पिछली मीटिंग हुई थी प्रोटेक्शन आफ इमिग्रेंट के आफिसरों के साथ उससे यह चीज निकल के आई है कि उनके ओपर भी केसे हैं पेंडिंग तो आप अगर भरोसा करें तो भरोसा करें किस पर तो यह वाली बात आ जाती है तो इस काम करें यह चीज पिछले डिसकर्शन में हुई थी जिसका यह निकला कि कई सारे एंप्लमेंट एक्षेंट जो कि अल्रेडी रेजिस्टर हैं उनके काम को देखके बागे स्टेट भी मोटिवेट हों और इसमें एंड्रोल करें ऐसे रिकृट्मेंट एजनसी तो इसमें ग काम कर रहें तो अभी हम यह डिसाइड कर रहें कि क्योंना हम ही यह रिकृट्मेंट एजनसी का लाइसेंस ले ले और हम इंडारेक्ली लोगों को अबराट भेजें तो यह एक आसान चीज हो जाएगी और आप हमारे थुरू से डारेक्ली जा सकते हैं यह सारी चीज़े सु कई और ऐसाँ होता है कि मैं आपकी फाइलों पर व ontना ज़जा ध्यान ने दे पाता है क्योंकि कई सारे क्लाइंट और भी है मेरे पास जो की ऑफिस आते हैं और फिर कई सारे काम ऑफिस के हैं जिसके वज़े से मैं आपके फाइलों पर उतना ज्यादा ध्यान ने दे पाता जितना मुझे देना चाहिए था तो इसलिए मैं सुझ रहा था कि क्यों ना मैं खुद एक प्लेस्मेंट एजनसी के तौर से रिजिस्टर करना हो अपने आपको और फिर आपको डारेक्ली भीजने में मैं खुद मदद करूँ बट ये तो फिचर के बात है अभी अगर बोले देन अगर आप जाना चाहते हैं और आपको रिक्रिटमेंट एजनसी पर भरोसा नहीं है क्योंकि कहीजारे रिक्रिटमेंट एजेंसी जो की गवर्मेंट से तो और वह सकते हैं और अगर चला रहे हैं गया उनके पास रेजिस्ट्रेशन लाइसेंस है आरे का तो इस तरह से आप employment exchange के थूरू से जा सकते हैं वैसे मैं खुद ये चीज रिसर्च कर चुका हूँ और मुझे ये चीज पता है कि सिर्फ पाँच ऐसे state है जहां पे ये चीज अविलेबल है और वो और से सेल रेजिस्टर है गवर्मेंट के साथ और उनके पास recruitment agency का लाइसेंस है जिसका ये मतलब के वो लोग सीधे सीधे आपको abroad बेज सकतने हैं मैक्सिमम स्टेट में यही है कि वो लोग मेडिकल लाइन और खासकर कि जो निचले पाइदान के कुछ जॉब्स होते हैं जैसे कि डॉमिस्टिक हेलपर वो वो लोग कर रहे हैं बहुत सारे ऐसे occupation है जो कि वो लोग नहीं कर रहे हैं तो वो एक चीज आप देख लिजे है कि किसी के website में आपको description में नीचे दे दूँगा आप personally in past state के जो चल रहे हैं उनके देख सकते हैं कि किस तरह से वो लोग placement कर रहे हैं और क्या-क्या वेकंसी है उनके पास यह सारी चीज़ें आपको उनके website में मिल जाएगी even उनके phone number website में दिये हुए होंगे आप चाहें तो उनसे directly contact कर सकते हैं क्योंकि कई सारे जो मेरे subscriber है यादो साउट से होते हैं यादो बंजाब से होते हैं तो दोनों ही जगा पर यह facility available है आप चाहें तो overseas cell जो की as a recruitment agency काम कर रही है इन past state में उनसे directly contact कर लीजिए और जो भी vacancy है उनके पास उसके मदद से आप abroad जाने में आप के लिए अपना रस्ता easy कर सकते हैं तो यह था एक update जो कि मैं चाहता था आपके साथ सेर करना क्योंकि मुझे लगा कि जो भी state से मेरे को call आ रहे हैं अगर उनको पता चल जाए कि उनके state में ही employment exchange एको वरसे cell चला रहा है जो कि as a recruitment agency काम कर रहा है then आपके लिए वो चीज ज्यादा helpful हो सकती है क्योंकि आप अपने state में ही जाके अपना registration कर सकते हैं और abroad जाने का काम जो है वो state government के थ्रूँ से करवा सकते हैं इससे ज्यादा safe क्या हो सकता है कि government खुद आपकी file put up करने में आपकी मदद करें तो इसलिए मैं चाहता था कि यह information आपके साथ सेर कर दो यह था अचका पूरा वीडियो फोप कि आपको यह वीडियो पसंद आया हो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है ता लाइक बटन जरूर क्लिक हीजेगा और साथी साथ मेरे चैनल को अगर अब तक subscribe नहीं किया है तो subscribe करते वह जाएगा ताकि आपको ऐसे videos और time to time मिलत हैं so this is Vishwa signing off stay connected